नमस्कार दोस्तों नौलज की चनल में आप सबका एक वार फिर से स्वागता है जैसे कि हम और आप सब जानते हो कि करोना वाइरस की वज़ा से बहुत सारी मुश्किले लगातार आ रही हैं जैसे कि बैंक में भी बैंक तो वैसे खुले हैं पर वहां पर जाना थोड़ा सा मु हो गया तो और भी ज्यादा दिक्कत आ रही है क्योंकि जो रीचार्ज की दुकाने हैं जहां से हम रीचार्ज करा सकते हैं जहां इनके शोरूम है किसी भी कंपनी के जहें डीटीएज के जहां मुए सिम मौले तो वहां वही रीचार्ज नहीं मिलेगा यह सबसे बड़ी मु अगर हम अगर आपको खतम होगा माव तो हम 3 दिन का लोन ले सकते हैं अभी में सबसें बड़े कंपिरता से देह रही हैं चबसे ना हो रहे हैं तो ही चलेगा यह सबसे बड़ी मुश्किल आ रही है और इस पर यहां एक और समस्थे हैं अगर बंद हो जाए बॉक्स बंद हो जाए मनुरंजन ना मिले घर पार तो लोग क्या करेंगे घर पर बैठे तो रह नहीं सकते अभी तो टीवी देख रहे हैं घर पर बैठके अपन टाइम पास कर रहे हैं इसके बाद अगर यह खत्म हो जाए बैर्स ना हो तो क्या करेंगे लोग सटकों पर जाएंगे बाहर निकलेंगे इसी को देखते हुए डीटीएज कंपनियां भी इस पर सोच विचार कर रही हैं और हमें कुछ राहत दे सकती है आने वाले टाइम है अभी तो दो दिन हुए हैं बारत बंदुए में यह केर्फी गएा लगाल दो दिन यह यको आगए जाकर आगस कर दो वोक्स में खत्म हो गया है तो आपको एक मीहने का लोन दिया जाएगा ऐसा हमें एक दो दिन में नियूज आ सकती है कि सब ही कमपनिया कर दे क्योंकि इतने उनकों भी बहुत नुक्सार हो रहा है क्योंकि बहुत सारे लोगों का अब रिचार्ड मितनी होते ही वह हैं आप घूंड हो सकता है कि हम सबके लिए ये खुशक्वरी लेकर आए आने वाले एक दो दिन में कि डीटीएज कंपनिया एक महिने तक सभी को रहात देगी फ्री में लोन देदेगी और अगला जब यह जैसे यह कर्फियों खुलेगा उसके बाद हम उनको उनका लोन वापस कर देंगे जैसे अभी हम तीन दिन का लो